दोस्तो आप सभी का स्वागत करता हूँ एक बार फिर से आपके और हमारी यूटूब चैनल प्राचीन परमपरा पर दोस्तो हिंदू धर्म सास्त्र से जुड़े एक नई रहस्य के वारे में आज एक बार फिर से हम लोग बात करेंगे दोस्तो दोस्तो यदि आपके साथ पूजा करते समय सरीर में कमपन महसूस होता है तो इसके पीछे क्या कारण हो सकता है दोस्तो कि इस तरह की घटना आपके साथ क्यों हो रही है तो आए जानते हैं दोस्तो हिंदु धर्म सास्तर के अनुसार यदि आप जब भी पूजा करते हैं मंदिर में या फिर अपने घर में उस समय पर यदि आपके सरीर में कमपन महसूस होता है दोस्तो तो इसका अर्थ यह होता है कि आपकी जो कुंडले नी सकती होती है बह धीरे धीरे सक्रिय होने लगती है जिसके कारण दोस्तो आपके सरीर में कमपन पैदा होने लगता है दोस्तो कुंडली नी सकती तबी जागरत होती है जब आप पूरी निष्था से और पूरे सच्चे मन से घर्प बलकदी अबम पूजा करते हैं उसके बार दोस्तों दूसरा है कि यदि आपके तुनों के अनुसार ऐसा इसलिए तव होता है दोस्तों यह इस बात क्यों संकेत करता है कि आपके अंदर किसी तरह की नकरातमकता उर्जा मौजूद है साथ ही दोस्तों कई बार आपके मन में गंदे विचार या फिल मलिन विचार आने के कारण आपको पूजा करते समय आपको अबासी आ सकती है तो दोस्तों यदि पूजा करते समय आपको अबासी आती है तो आपको बहुत अपनी उपर काम करना चाहिए दोस्तों सच्चे मन से इस्वर की भक्ति करने चाहिए एवं दोस्तों आपको नकरात्मक विचारों को अपने आप से दूर करना चाहिए तो दोस्तों उम्मीद करता हूं मेरे दोरा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी पसंद आई तो हमारे चैनल प्राचीन परमपरा को सब्सक्राइब लै